Hello everyone, how are you all. आज हम लोग जानते हैं आदि शंकराचार्य के बारे में। गुरु आदि शंकराचार्य की जयंती वैशाख शुक्ल पंचमी को मनाई जाती है। इनका जन्म केरल के कालड़ी नामक ग्राम में हुआ था। वे अल्प आयु थे, यानी कि इनकी मृत्यु जल्दी हो गई थी। सिर्फ 32 वर्ष की उम्र में इन्होंने अपना शरीर त्याग दिया था। शंकराचार्य के जन्म की कथा भी बहुत प्रसिद्ध है। इनके माता-पिता ने बहुत कठिन श्रम किया और भगवान से संतति, संतान प्राप्त करने के लिए पूजा अर्चना की, आराधना किया। उन लोगों की कठिन तपस्या से खुश होकर भगवान शंकर ने सपने में उनको दर्शन दिए और वरदान मांगने को कहा। इसके बाद ब्राह्मण दंपति ने भगवान शंकर से ऐसी संतान की कामना की जो दीर्घायु भी हो और उसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैले। तब भगवान शंकर ने कहा कि या तो तुम्हारी संतान दीर्घायु हो सकती है या फिर सर्वज्ञ। जो दीर्घायु होगा वह सर्वज्ञ नहीं होगा, और अगर सर्वज्ञ संतान चाहते हो तो दीर्घायु नहीं होगा। तब उस दंपति ने वरदान के रूप में संतान को मांगा कि मुझे, यानी उन लोगों को, सर्वज्ञ संतान मिले। वरदान देने के बाद भगवान शंकर ने ब्राह्मण दंपति के यहाँ संतान रूप में जन्म लिया, ऐसा माना जाता है। वरदान के कारण पुत्र का नाम शंकर रखा गया। शंकराचार्य बचपन से प्रतिभा संपन्न बालक थे। जब वो मात्र तीन साल के थे तो पिता का देहांत हो गया और तीन साल की उम्र में ही उन्हें मलयालम ज्ञान प्राप्त कर लिया था। शंकराचार्य के संन्यास ग्रहण की कहानी भी बहुत अनोखी है। बालक शंकर का रुझान सन्यासी बनने की तरफ था। उनकी माता अपने एकमात्र पुत्र को सन्यासी बनने की आज्ञा नहीं दे रही थी। तब एक दिन नदी किनारे एक मगरमच्छ ने शंकराचार्य जी का पैर पकड़ लिया। तब इस वक्त का फायदा उठाते शंकराचार्य जी ने अपनी माँ से कहा कि मुझे संन्यास लेने की आज्ञा दे दीजिए, नहीं तो यह मगरमच्छ मुझे खा जाएगा। इससे भयभीत होकर माता ने तुरंत उन्हें सन्यासी बनने की आज्ञा दे दी। आदिगुरु शंकराचार्य का जन्म भले ही दक्षिण भारत में हुआ हो, लेकिन उनका कार्य क्षेत्र संपूर्ण भारत था। उन्होंने अद्वैत वेदांत के दर्शन का विस्तार किया। सनातन धर्म का संरक्षण करने के लिए आदि गुरु ने भारत के चारों कोनों में चार मठों की स्थापना की, जो आज भी हिंदू धर्म के सबसे पवित्र मठ माने जाते हैं।
आदिगुरु shankaracharya को अद्वैत परंपरा का प्रवर्तक माना जाता है। सनातन धर्म में मठ परंपरा को लाने का श्रेय आदि shankaracharya को जाता है। आदि shankaracharya ने चारों दिशाओं में अलग अलग चार मठ की स्थापना की थी। ये चारों मठ आज भी चार शंकराचार्यों के नेतृत्व में सनातन परंपरा का प्रचार व प्रसार कर रहे हैं। सनातन धर्म के प्रचार प्रसार में आदि गुरु shankaracharya का विशेष योगदान है। चारों मठों की स्थापना ईसा पूर्व आठवीं आठवीं शताब्दी में की गई थी। पूर्व दिशा में गोवर्धन, जगन्नाथपुरी, उड़ीसा, पश्चिम दिशा में शारदा मठ, गुजरात, उत्तर दिशा में ज्योतिर्मठ, बद्रीधाम, उत्तराखंड और दक्षिण दिशा में श्रृंगेरी मठ, रामेश्वरम, तमिलनाडु में स्थापित है। आदि shankaracharya ने मठों में सबसे योग्य शिष्य को मठाधीश बनाने की परंपरा शुरू की थी, जो आज भी प्रचलित है। जो भी इन मठों का मठाधीश बनता है वह shankaracharya कहलाता है और अपने जीवन काल में ही अपने सबसे योग्य शिष्य को उत्तराधिकारी बना देता है। खास बात यह है कि संन्यास लेने के बाद दीक्षा लेने वालों के नाम के साथ दीक्षित विशेषण भी लगाने की परंपरा है, जिससे यह पता चलता है कि उक्त संन्यासी किस मठ से है और वेद की किस परंपरा का वाहक है। मठों में गुरु शिष्य परंपरा का निर्वहन होता है। पूरे भारत के संन्यासी जो अलग अलग मठ से जुड़े होते हैं, वे इन्हीं मठों में जाकर संन्यास की दीक्षा लेते हैं। तो इस तरह से आप देखते हैं कि shankaracharya ने भारत के चारों दिशाओं में चार मठों की स्थापना करके हिंदू समाज को जोड़ने का कार्य किया था। जय आदि।